बच्चों, मैं हूं Guru Nitesh और आप आज हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस कहता है कि एक कॉलेज में तैंतालीस सौ बीस विद्यार्थियों में से तेईस सौ लड़कियां हैं। अनुपात ज्ञात कीजिए लड़कियों की संख्या का और कुल विद्यार्थियों की संख्या का। बी नंबर कहता है कि लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या का, और सी नंबर कहता है कि लड़कों की संख्या कुल विद्यार्थियों की संख्या का। ठीक है, तो यह भी एक आसान सवाल है, हम लोग को अनुपात ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं विद्यार्थी, है ना। तो कुल विद्यार्थियों की संख्या जो है, है ना, विद्यार्थियों की संख्या है तैंतालीस सौ बीस। ठीक है, अब विद्यार्थी जो होता है, विद्यार्थी जो होता है, है ना, यह न मेल का बोध कराता है न फीमेल का। मतलब विद्यार्थी मतलब होता है कि लड़का और लड़की दोनों, है ना। जैसे छात्र और छात्राएं हम कहें तब इससे बोध होता है कि छात्र मेल है और छात्राएं फीमेल है। अगर केवल विद्यार्थी कहा जाए तो इसमें लड़का और लड़की दोनों शामिल होता है। ठीक है, अब आपको दिया हुआ है कि लड़कियों की संख्या, तो लड़कियों की संख्या जो है वह है आपको तेईस सौ। ठीक है, तो अगर हमको लड़कों की संख्या निकालना होगा तो हम लोग क्या करेंगे कि विद्यार्थियों की कुल संख्या में से लड़कियों की संख्या को अगर हम लोग घटा देंगे, लड़की की संख्या को अगर हम घटा देंगे तो हमको लड़कों की संख्या आ जाएगा। तो विद्यार्थी की संख्या दिया हुआ है चार हज़ार तीन सौ बीस, उसमें से हम लोग तेईस सौ को घटा देंगे तो हमारे पास आ जाएगा दो हज़ार बीस। यह क्या होगा? यह होगा लड़कों की संख्या। तो अब हमारे पास विद्यार्थियों की कुल संख्या भी है, लड़कियों की कुल संख्या भी है और लड़कों की कुल संख्या भी है। तो हम लोग अब पार्ट ए में आते हैं। पार्ट ए कहता है कि लड़कियों की संख्या और कुल विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात। ठीक है, तो हमको अनुपात निकालना है लड़कियों की संख्या का, लड़कियों की संख्या का, ठीक है, कुल विद्यार्थियों से। ठीक है, तो विद्यार्थियों से, ठीक है, तो लड़कियों की संख्या दिया हुआ है, है ना, लड़कियों की संख्या है तेईस सौ और विद्यार्थियों की संख्या है तैंतालीस सौ बीस। ठीक है, तो तेईस सौ बटा तैंतालीस सौ बीस, देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हो गया। अगला ये दो से कटने वाला है, दो एकम दो, दो एकम दो, दो पच्चीस दस, है ना, तो फिर इसको भी दो से काट देंगे, दो, दो एकम दो, छः दूना बारह। ठीक है, तो ऊपर में आया एक सौ पंद्रह, नीचे आया दो सौ सोलह। तो अब ये तीन से कटने वाला ऊपर वाला नहीं है, लेकिन नीचे वाला तीन से कटने वाला है। चार से भी नहीं कटेगा, पाँच से भी नहीं कटेगा, छः से भी नहीं कटेगा, सात, सात से भी नहीं कटेगा। ठीक है, तो इसका मतलब ये जो है ये कटने वाला नहीं है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा 115 अनुपात 216 और यही आपका आंसर हो जाएगा। पहला पार्ट कंप्लीट हो गया, जिसका आंसर हमको आया है 115 अनुपात 216। कहता है कि लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या, ठीक है। तो अब सेकेंड पार्ट का अनुपात जो हो जाएगा, अनुपात हो जाएगा, अब क्या है, पहले होगा लड़कों की संख्या और इसका अनुपात किससे निकालना है, लड़कियों की संख्या से, लड़कियों की संख्या से, ठीक है। तो लड़कों की संख्या आपके पास है 2020, जो कि आप निकाल चुके हैं। लड़कियों की संख्या दिया हुआ है 2300। अब इसको हम कैंसिल कर देंगे, जीरो जीरो, ये टू से कट जाएगा, वन जीरो वन, ये भी टू से कट जाएगा, वन टू वन वन फाइव, ठीक है। तो ये आ जाएगा one zero one is to one one five और यही आपका सेकेंड पार्ट का आंसर हो जाएगा। तो सेकेंड पार्ट का आपको आंसर आएगा वन जीरो वन अनुपात वन वन। थर्ड पार्ट की बात करें तो थर्ड पार्ट में दिया हुआ है कि लड़कियों, लड़कों की संख्या, <clears throat> अगर हम लोग थर्ड पार्ट की बात करें तो थर्ड पार्ट में दिया हुआ है कि लड़कों की संख्या कुल विद्यार्थियों की संख्या से है ना। तो हम लोग को अनुपात चाहिए, अनुपात क्या चाहिए कि लड़कों की संख्या पहले लेना है, लड़कों की संख्या का अनुपात निकालना है कुल विद्यार्थियों की संख्या से, कुल विद्यार्थियों की संख्या से। तो लड़कों की संख्या हम लोगों ने निकाल लिया है 2020 और कुल विद्यार्थियों की संख्या प्रश्न में दिया हुआ है 4320। तो यहाँ हम लोग लिख लेंगे और जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, फिर वन से ये वन जीरो वन टाइम्स में कटेगा और ये फिर टू से आपको टू वन सिक्स टाइम्स में कटेगा, तो वन अनुपात टू वन सिक्स और यही आपका आंसर हो जाएगा। यही आपका काम है। तो ये तीसरा का आंसर हो जाएगा एक सौ एक अनुपात दो सौ सोलह। बस यही आपको करना था। तो हम इसमें तीनों पार्ट का आंसर निकाल लिए, जिसमें पहला पार्ट का आंसर आया एक सौ पंद्रह अनुपात दो सौ सोलह, दूसरे पार्ट का आंसर आंसर आया एक सौ एक अनुपात एक सौ पंद्रह और तीसरे पार्ट का आंसर आया एक सौ एक अनुपात दो सौ सोलह। और यही काम आपको करना था। Thank you.